The question is let is set A is equal to 9, 10, 11, 12, 13, मतलब गिवन सेट में 5 एंट्री है और एंट्रीज हैं 9, 10, 11, 12 and 13। And let f is a function जो सेट A को कैपिटल N से कनेक्ट करता है, जहां पे कैपिटल N का मीनिंग है नेचुरल नंबर। तो डोमेन सेट A की कोई एंट्री होगी और लेकिन इस फंक्शन का जो आउटपुट है वो कोई भी एक नेचुरल नंबर हो सकता है। बी डिफाइंड बाई, अब फंक्शन की डेफिनेशन आपको प्रोवाइडेड है कि ये फंक्शन डिफाइन कैसे किया गया है। He was saying कि fn is equal to the highest prime factor of n, मतलब जब भी आप कोई नंबर सबमिट करें तो उस नंबर का जो highest prime factor है वो आपको कंसीडर करना है। अब for example, and we have to find out the range of the given function, मुझे गिवन फंक्शन की रेंज निकालनी है। तो मैं बात कर रहा था कि अगर मैं कोई एक एग्जांपल कंसीडर करूं, फॉर एग्जांपल अगर मैं सपोज फंक्शन में 9 ही सबमिट कर रहा हूं, अगर मैं गिवन फंक्शन में 9 सबमिट करूं तो मुझे देखना होगा कि मेरे फंक्शन का आउटपुट क्या आएगा। अब जैसा कि आप जानते हैं कि 9 के जो फैक्टर्स हैं उसमें एक फैक्टर 1 होता है, एक फैक्टर 3 होता है और एक फैक्टर आपका 9 है। और क्वेश्चन की डेफिनेशन के हिसाब से मुझे highest prime factor लेना है, मतलब फैक्टर भी हो और प्राइम नंबर भी हो। So this is the highest prime factor for the 9, यानी कि F9 का जो आउटपुट है वो आपके पास 3 के बराबर होगा। अब बात करते हैं the value of F10 की, ठीक है। तो चलिए 10 के फैक्टर्स पे कमेंट कर लेते हैं। तो 10 का एक फैक्टर हमारे पास 1 है, एक फैक्टर 2 है, एक फैक्टर 5 है और एक फैक्टर 10 है। अब आपको लेना है highest prime factor, ठीक है। तो प्राइम नंबर हो और हाईएस्ट भी हो, है ना, इसका फैक्टर। तो 5 एक ऐसा नंबर है जो प्राइम नंबर भी है और हाईएस्ट भी है इसके फैक्टर में, ठीक है। तो मतलब it is a prime factor, highest prime factor, so this is equal to 5। तो F10 का जो आउटपुट है वो आपका 5 के इक्वल होगा। अब बात करेंगे F11 की, ठीक है। अब F11 की अगर अपन बात करें तो 11 के तो केवल दो ही फैक्टर होते हैं, एक 1 और एक 11, और हमें लेना है highest prime factor. वैसे 1 तो प्राइम नंबर होता भी नहीं है, और यहाँ पे अब बचा है 11। अब ये इसका फैक्टर भी है और ये highest prime factor भी है। सो F11 की वैल्यू आपको 11 मिलेगी। इसके बाद बात करते हैं F12 की। F12 की जब आप बात करें तो इसमें जो आउटपुट्स आएंगे इसका एक फैक्टर 1 है, एक आपका 2 है, एक आपका 4 है, एक आपका 6 है और एक आपके पास 12 के इक्वल है। ये लगभग इसके फैक्टर्स हैं और आपको लेना है highest prime factor, ठीक है। वैसे एक इसमें फैक्टर 3 भी आपका जनरेट होता है तो आप 3 भी कंसीडर कर सकते हैं। तो इसका एक फैक्टर 1, एक फैक्टर 2, एक फैक्टर 3, एक 4, एक 6 और एक 12।
We have to consider the highest prime factor. देखिए 12 प्राइम नंबर नहीं है, 6 प्राइम नंबर नहीं है, 4 प्राइम नंबर नहीं है और 1 भी प्राइम नंबर नहीं होता है। अब इसमें दो ही फैक्टर हैं, 2 और 3, लेकिन मुझे हाईएस्ट लेना है तो F12 की वैल्यू आउटपुट आपको जनरेट करके देगी 3। इसके बाद नंबर आता है F13 का। अब 13 की अगर मैं बात करूं तो 13 के दो ही फैक्टर पॉसिबल है, एक फैक्टर होता है 1 और एक होता है 13। This is 1 और एक 13। अब जैसा कि मैंने कहा कि 1 तो प्राइम नंबर होता ही नहीं है, अब इसमें दूसरा फैक्टर केवल 13 बचा है जो प्राइम भी है और इसका फैक्टर भी है। सो F13 की बात करें तो ये आपका 13 के इक्वल होगा। अब आप देख सकते हैं कि गिवन फंक्शन की अगर मैं रेंज की बात करूं तो रेंज या तो 3 आ रही है या 5 आ रहा है या 11 आ रहा है या 3 आ रहा है या फिर 13 आ रहा है। तो फंक्शन के रेंज पे अगर मैं कमेंट करूं तो रेंज सेट होगा which is, इसकी एंट्रीज होंगी 3, एक एंट्री 3, एक एंट्री 5, एक एंट्री 11 और एक entry 13। This is the answer for the given problem.